हाय दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Dengue fever के बारे में कि Dengue fever किस कारण से होता है, क्या इसके इलाज हैं, क्या कारण है, क्या सिम्टम्स हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे, वीडियो में बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मेडिसिन से रिलेटेड वीडियोज़ हम आपको इस चैनल पर देते रहते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं Dengue fever किस कारण से होता है। तो यानी कि जैसे कि आप देख रहे हैं, dengue fever is a common antiviral disease, यानी कि यह एक वायरल डिजीज़ होती है जो कि बाई फीमेल एडिस mosquito, यानी कि एक फीमेल मच्छर के काटने से यह होती है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस प्रकार के मच्छर होता है, तो ये फीमेल मच्छर होता है, वो काट लेता है तब Dengue fever होने लगता है। अब बात करते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में, क्या इसके क्या लक्षण होते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, माइल्ड fever यानी हल्का बुखार होता है इसमें, और vomiting यानी इसमें उल्टियाँ आने लगती हैं, चिल्स यानी ठंड लगने लगती है, कफ यानी खांसी होना स्टार्ट हो जाती है, लॉस ऑफ एपेटाइट यानी भूख ना लगना, भूख की कमी हो जाती है, भूख सही से लग नहीं पाती है, मसल्स एंड जॉइंट पेन यानी कि मांसपेशियों में दर्द होने लगता है। इस प्रकार इसके कुछ सिम्टम्स हैं, ये आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो दोस्तों, अब बता दें आपको इसके ट्रीटमेंट के बारे में, इसमें क्या इलाज दिया जाता है। तो सबसे पहले इसमें डोलो 650 एम जी टेबलेट जो कि fever को कम करती है, यानी कि बुखार होता है तब उसको कम करने के लिए डोलो 650 एम जी को दिन में तीन बार दिया जाता है टी डी एस। और इसके बाद इसमें vomiting होने लगती है, उल्टियाँ आती हैं, तो उसमें हम वोमिकाइंड M D four M G tablet को देते हैं जो कि उल्टियों को रोकने का काम करती है। जब उल्टियाँ आने लगती हैं तब इसको हम देते हैं। इसके बाद इसमें हम लीव फिफ्टी टू टेबलेट को देते हैं जो कि लीवर को, लीवर के कार्य को सही करने का काम करती है। लीव फिफ्टी टू टेबलेट को दिन में तीन बार देते हैं टी डी एस। और इसके बाद हम इसमें कैरीपिल टेबलेट को देते हैं जो कि प्लेटलेट्स को बढ़ाने के काम करती है। इस टेबलेट को हम सुबह शाम दे सकते हैं। इसके बाद इसके अंदर हम पेंटाप्राजोल टेबलेट को देते हैं जो कि इन सभी मेडिसिन को जैसे गैस्ट्राइटिस बनती है उसको कम करने के लिए इसमें हम पेंटाप्राजोल फोर्टी एम जी टेबलेट को देते हैं। इसके बाद हम आर एल ड्रिप को लगाते हैं। ये आई we fluid होता है जिसको हम प्लेटलेट्स में पानी की कमी हो जाती है उसको पूरा करने के लिए आर एल इंजेक्शन को देते हैं। आर एल इंजेक्शन में हम एम वी आई इंजेक्शन को डालते हैं जो कि मल्टीविटामिन होता है। इसको हम लगातार तीन दिन तक देते हैं। हर रोज़ एक ड्रिप लगती है और उसके बाद इसमें एक इंजेक्शन डलता है जो कि टेन एम एल में होता है। इस प्रकार हम Dengue fever को ट्रीट करते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।